Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Bihar में शिक्षक भर्ती से रिलेटेड बहुत ही बड़ी अपडेट आई है, जैसा कि आप लोगों ने भी न्यूज़पेपर में देखा होगा, ट्वीट के माध्यम से देखा होगा और BPSC के सचिव ने भी, भी कुछ आके इंटरव्यू में बोला होगा। तो आज हम लोग सारे चीज़ें पर बात करेंगे और वहाँ पर क्या-क्या न्यूज़ आया है शिक्षक भर्ती से रिलेटेड, उसके बारे में आज सब कुछ डिस्कस करेंगे। बिहार में शिक्षक भर्ती से रिलेटेड किसी भी न्यूज़ के लिए आप इस चैनल के साथ बने रहिए। और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए देखते हैं तो क्या हुआ है, बिहार में जो SUPERTET है वहाँ पर वैकेंसी कितना आ रहा है, 1.78 लाख आ रहा है, जैसा कि आप लोग को भी पता होगा। और वहाँ पर क्या है, अभी वहाँ पर जो बीएड वर्सेज बीटीसी का मामला चल रहा है, तो इससे क्या है, बीएड वाले लोग के मन में बहुत बड़ा डर बैठ गया है, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ है कि जो, जो भी वैकेंसी आया है बस वन टू फाइव में दिया गया है, सिक्स टू एट में वैकेंसी नहीं दिया गया है, जो कि वहाँ पर दिया भी गया है 1745 सीट, वो भी क्या है विकलांग लोगों के लिए है, जो कि बीएड स्पेशल एजुकेशन से किए हैं उनके लिए वैकेंसी आया है। तो देखिए अभी तो कोई घबराने का बात नहीं है, क्योंकि अभी वन टू फाइव में बीएड वाले भी एलिजिबल हैं। अगर कोई नोटिफिकेशन आता भी है तो उसमें क्या होगा कि वन टू फाइव वाले को भी मौका दिया जाएगा। और ये है जो बाद में देखा जाएगा सुप्रीम कोर्ट के अधीन क्या होता है, वो, वो फैसला आने के बाद ही डिसाइड होगा। अभी क्या है वन टू फाइव के लिए भी बीएड वाले भी एलिजिबल हैं। तो यहाँ बात करते हैं सबसे पहले क्या है सिलेबस का। तो सिलेबस क्या है, आके क्या है, बिहार के BPSC के जो सचिव है उन्होंने खुद आकर बोला है कि वन टू फाइव में क्या होगा, ज़्यादा जो मार्क्स रहेगा, क्वेश्चन कहाँ से आएगा, जीएस से पूछा जाएगा। तो उससे पहले क्या है, बहुत लोगों के मन में डाउट है कि CTET में कितने नंबर यहाँ पर आएंगे तो उसके लिए एलिजिबल है, यानी कि जो भी बिहार में SUPERTET होने जा रहा है उसके लिए या तो आपके पास CTET होना चाहिए या बीटेट होना चाहिए या फिर आपके पास एसटेट होना चाहिए, तभी आप इसको अप्लाई कर सकेंगे। तो यहाँ देखिए अगर CTET का बात करें तो CTET में क्या है, जनरल में मेल का 90 नंबर होना चाहिए, वहीं फीमेल का क्या है 82 नंबर होना चाहिए। अदर स्टेट में क्या है, जनरल कैटेगरी को फीमेल को भी 90 मार्क्स आने पर ही क्वालिफाई है, लेकिन बिहार में क्या है अपने स्टेट वाले को प्रेफरेंस दिए हैं। यहाँ पर क्या है 82 मार्क्स पे भी फीमेल क्वालिफाई है। अगर जिनका भी मार्क्स का है 82 आ रहा है वो इसके लिए एलिजिबल है फॉर्म फिल करने के लिए। और ओबीसी का रहा तो 82 मेल हो या फीमेल 82 मार्क्स ही होने चाहिए। वहीं एस सी एस टी का बात करें तो 75 मार्क्स होना चाहिए मेल फीमेल दोनों का। और इन्होंने क्या बोला है कि जो सिलेबस है 12 मई तक आ जाएगा, जैसा कि हम लोग को उम्मीद है, पेपर के माध्यम से भी बताया गया है कि फिल-, हम लोग का सिलेबस है जो 12 मई तक जारी कर दिया जाएगा।
और जो हम लोग का क्वेश्चन रहेगा, अभी तक तो पूरा सिलेबस आया नहीं है, ये लोग बस बोले हैं उसी के अनुमान पे इन्होंने ये बोला है कि जो हम लोग का सिलेबस होगा प्रधान शिक्षक और जो हेडमास्टर का एग्जाम हुआ था उसी पर आधारित हम लोग का सिलेबस आएगा। और एग्जाम का बात बोला जाए तो इन्होंने बोला है कि अगस्त में हम लोग एग्जाम ले लेंगे, अगर मानिए अगस्त नहीं होता है तो बहुत होगा तो सितंबर तक हम लोग का एग्जाम जाएगा। और पद, टोटल पद आप लोग को भी पता है कि 1.78 लाख पद है। तो देखिए पढ़ाई तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर बिना पढ़े आप लोग चाहिएगा कि यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा तो पिछले बार का, पिछले बार टीचर का हाल आप लोग भी देखे थे, यहाँ पर नाइन्टी नब्बे हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी पर निकला था, लेकिन वहाँ पर क्या हुआ, कैंडिडेट बहाल हुए क्या है, आधे से भी कम बहाल हुए और आधे से ज़्यादा सीट क्या हुआ हम लोग का खाली रह गया। तो अगर आप लोग पढ़ाई नहीं करेंगे तो फिर भी क्या होगा, पिछले बार की तरह यहाँ भी इस बार क्या होगा, एक लाख सीट पता चलेगा कि खाली ही रह गया जाएगा। तो इसीलिए आप लोग पढ़ाई अभी से ही स्टार्ट कर दीजिए। और देखिए जैसा कि पेपर के माध्यम से हम लोग को पता चल रहा है तो वहाँ यही बोल जा, बोला जा रहा है कि एग्जाम जो होगा क्या होगा, हंड्रेड मार्क्स का होगा और यहाँ पर क्या होगा, निगेटिव मार्किंग नहीं होगा। तो यहाँ कोई निगेटिव मार्क मार्किंग नहीं होगा, क्योंकि BPSC के एग्जाम में भी निगेटिव मार्किंग को रखा गया था, लेकिन क्या हुआ वहाँ पर कैंडिडेट क्वालिफाई भी नहीं हो पाए थे। और जीएफ में क्या है, वन टू फाइव में ज़्यादातर क्वेश्चन क्या होगा, जीएफ से पूछा जाएगा। लेकिन हाँ ऐसा भी नहीं है कि बस जीएफ से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, वहाँ पर क्या होगा, बीएड से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैथ से भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी सारा कुछ इंक्लूड करके वहाँ पूछा जाएगा। और सिक्स टू एट में बोला गया है कि जीएस प्लस सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि जिनका जो भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन होगा उस सब्जेक्ट से यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और अगर बात करें हम लोग प्रधान शिक्षक का, तो प्रधान शिक्षक में क्या था, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 150 था और यहाँ पर क्या रखा गया था, निगेटिव मार्किंग रखा गया था। लेकिन हाँ इस पर जो प्रधान शिक्षक का फिर से एग्जाम होगा उसमें निगेटिव मार्किंग को हटा दिया गया है। और टाइम का बात करें तो 120 मिनट का टाइम दिया गया था, यानी कि दो घंटे का टाइम दिया गया था एग्जाम के लिए। और जो हम लोग का डेढ़ सौ क्वेश्चन था उसको दो भाग में बांटा गया था, 75 मार्क्स का जीएस और 75 मार्क्स का जो उन्होंने डीएलएड में पढ़ाई किया था, यानी डीएलएड करिकुलम से उनका 75 क्वेश्चन पूछा गया था। और 75 का अगर बात करें तो 75 में क्या था हम लोग का, प्राथमिक गणित यानी कि वन टू एट पे 20 क्वेश्चन पूछे गए थे।
वहीं साइंस का बात करें तो ये भी क्या था, एट तक के साइंस से पूछा गया था फिफ्टीन क्वेश्चन। और करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स तो देखिए कोई भी एग्जाम हो, ऐसा कोई एग्जाम होता ही नहीं है कि जहाँ करंट अफेयर्स से क्वेश्चन नहीं पूछा जाए। तो कुछ नहीं है तो अभी आप लोग ये भी कर सकते हैं कि हम लोग साल भर का करंट अफेयर्स अभी से ही पढ़ के पढ़ाई कर लें, क्योंकि करंट अफेयर्स का भी यहाँ मेन रोल है। यहाँ से टेन क्वेश्चन करंट अफेयर्स से पूछा जाएगा। वहीं राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार का क्या योगदान था उससे भी क्वेश्चन आएगा, वहाँ टेन मार्क्स का वो क्वेश्चन आएगा। और हाँ, इसमें जो क्या है बिहार का योगदान है वो एटी फिफ्टी सेवन का युद्ध के बाद से हम लोग को पढ़ना है कि वहाँ बिहार का क्या योगदान था। वहीं अगर ज्योग्राफी से बोला जाए तो ज्योग्राफी से दस मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और एस एस टी से बात करा जाए तो एस एस टी से टेन क्वेश्चन रहेगा। यानी टोटल हम लोग का क्या हो गया, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन हो गया, जिसमें कि प्राथमिक गणित, साइंस, करंट अफेयर, राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार का क्या योगदान था वहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ज्योग्राफी से और एस एस टी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर बस क्या था, एग्जाम तो 150 मार्क्स का ही हुआ था, वहीं पर हेडमास्टर का भी एग्जाम क्या हुआ था, 150 मार्क्स का ही हुआ था। लेकिन क्या हुआ कि ये प्रधान शिक्षक से ये क्या हुआ, अपर लेवल का एग्जाम हुआ, तो यहाँ पर क्या किया गया कि 100 मार्क्स का क्या हो गया, जीएस पूछा गया, और वहीं 50 मार्क्स का जो बीएड से रिलेटेड क्वेश्चन था, यानी बीएड में हम लोगों ने जो जो पढ़ाई किया था उससे रिलेटेड क्या हुआ, बीएड में क्वेश्चन पूछे गए थे, यानी हेडमास्टर के एग्जाम में। तो यहाँ से देखिए आप लोग का सिलेबस लगभग क्लियर ही है। मानिए कुछ नहीं तो अभी से आप लोग मैथ कंप्लीट कर लीजिए, करंट अफेयर्स कंप्लीट कर लीजिए, साइंस कंप्लीट कर लीजिए, ये तो आपका चेंज होने वाला नहीं है। यानी कि वन टू फाइव में अगर आप लोग देखिए तो इतना भी कंप्लीट कर लेते हैं तो आप लोग मानिए कि आप लोग का अप्रॉक्स एटी परसेंट सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा यहाँ से। और इसी माह के लास्ट तक क्या है हम लोग को नोटिफिकेशन को देखने को मिल सकता है। तो, तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं। और हाँ, बिहार से रिलेटेड टीचर वैकेंसी है उससे रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ आप लोग को चाहिए तो इस चैनल के साथ आप लोग बने रहिए, और इससे रिलेटेड कोई भी अपडेट आ, आता है तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट कर दूंगी। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.